हाय फ्रेंड्स, St Rita की प्रेयर मैंने आप लोगों को दी थी, जिससे काफ़ी सारे लोगों ने अपनी अपनी विशेज़ मैनिफेस्ट करनी शुरू कर दी है। St Rita वाकई मिरेकुलस हैं, बहुत जल्दी जल्दी हेल्प करती हैं। अ, अभी किसी ने अपनी एक सक्सेस story भी शेयर की थी, उसमें कुछ था और इनके बारे में थोड़ा और जानने के बाद एक चीज़ पता चली कि जब आप St Rita को रोज़ेज़ ऑफ़र करते हो, एक कैंडल जला के जब आप प्रेयर करते हैं और गुलाब का फूल रख के प्रेयर करते हैं, प्रेयर के बाद उस फूल का या फिर उस फूल में एक अलग ही शक्ति सब देख रहे हैं, सबको मिल रही है। ठीक है, आप क्या कर सकते हो, इस फूल का उपयोग किस तरह से कर सकते हो? आप जब भी अपनी विशेज़ लिखते हैं, राइट, जर्नल में, जहाँ पे भी आप अपनी स्क्रिप्टिंग कर रहे हैं, हो सके तो इस गुलाब के फूल को डिस्पोज ऑफ ना करें, इसको बचा करके अपने उस जर्नल में रखें। पिलो manifestation टेक्निक में जैसे कि हम एक चिट लेते हैं, उसके ऊपर अपनी विशेज़ लिखते हैं प्रेजेंट टेंस में, ओके। कुछ नंबर्स अगर लिखने के लिए बोलूँ तो फ़िलहाल में आप यूनिवर्स का, अ, लाइट कोड लिखिए जो zero zero one zero one one zero है, जिससे भी बहुत सारी विशेज़ मैनिफेस्ट हुई हैं, ओके। ये नंबर लिखिए और इस नंबर के नीचे अपने wish को प्रेजेंट टेंस में लिखो, ठीक है। ये जो चिट आपने बनाया है इसके ऊपर St Rita का वही गुलाब का फूल रख करके पिलो के नीचे रख के सोना शुरू करें आप। सुबह उठ के आप चाहें तो इस चिट को सेव करके रख सकते हैं, सेम को अगले दिन यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो इसे डिस्पोज ऑफ कर दीजिए, फाड़ के फेंक दो और एक नया चिट बना करके उसको पिलो के नीचे रखो आप। पर ये गुलाब का फूल अपने wish के साथ रखना शुरू करो। कुछ तो मैजिक है, कुछ तो मिरेकल है, कुछ तो पावर्स हैं, ओके। इस फ्लावर को जब हम उनके नाम से प्रे कर ले रहे हैं तो कुछ शक्तियां हैं इसमें। आप इसका अनुभव खुद करके देखें। आप इसे अपने जर्नल में या फिर पिलो manifestation टेक्निक जो हम जिस तरह से करते हैं उसमें करें। पिलो टेक्निक आप, अ, जनरली 21 डेज़ या फिर एटलीस्ट 40 डेज़ लोग करते हैं, ठीक है। तो आप देखिए एटलीस्ट कम से कम 21 डेज़ तो करो ही करो, ठीक है। अपनी एक पर्टिकुलर wish को लिख करके पिलो के नीचे रख के सोना शुरू करो 21 दिन के लिए। उसके बाद फिर आपको let go करना है। I mean let go मतलब डिटैच होना। Let go day one से स्टार्ट हो जाता है, प्लीज़ मिसअंडरस्टूड नहीं करना है let go को, ठीक है। इसके बाद आप अपनी विशेष से डिटैच हो जाएंगे कम्प्लीटली। एक सक्सेस story है, मैं पढ़ के सुनाती हूँ, प्लीज़ सुनिएगा। इन्होंने काफ़ी सारे techniques किए हैं, उसमें इनको काफ़ी हेल्प भी मिला है, ओके। सो ये लिखती हैं, मैम, अ, मैं अपना पब्लिक ग्रैटिट्यूड देना चाहती हूँ, प्लीज़ मेरी सक्सेस story शेयर कीजिएगा, रिक्वेस्ट है आपसे।
मैम, मेरे बेस्ट फ्रेंड ने मुझसे बात करनी बंद कर दी थी, आर्ग्यूमेंट हो गई थी किसी टॉपिक को लेकर। मुझे लग रहा था वो अब कभी बात नहीं करेंगे। मैंने बहुत प्रे किया, आपके चैनल पर वीडियोस देखा जिसमें मुझे नोवेना प्रेयर मिली। मैंने नाइन डेज़ किया, Saint Rita novena prayer, green Tara माँ, रेड तारा मंत्र, टेलीपैथी, बहुत सारे techniques और मंत्रास चैंट किए। मैं बहुत डेस्परेट हो गई थी। ओके, फिर आपकी एक वीडियो आई सरेंडर वाली। मैंने सोचा सब कुछ किया, अब ये भी कर लेती हूँ, सब let go कर दिया, आपने अपने काम में फोकस किया और फिर मैसेज आ गया मैम उसका, मैम आप सच में ग्रेट हो, thank you, thank you green Tara, thank you goddess Hecate. कहना चाहती हूँ उनकी ब्लेसिंग सबको मिल रही है। ओके, फिर आगे ग्रैटिट्यूड है एंड thank you है बहुत सारा, ठीक है। अच्छा, अभी मैं यहाँ पे यही बोलूँगी कि जब भी आप प्रेयर्स कर रहे हैं, कोई टेक्निक कर रहे हैं, डेस्परेट मत होइए प्लीज़, अपने आप को शांत रखो, क्योंकि वैसे भी जब आप techniques कर चुके 21 डेज तो सेल्फ love में तो हो। सेल्फ love वाले इंसानों को ज़रूरत है खुद पे फोकस करने की, अपने काम पे फोकस करने के लिए, ज़्यादा डेस्परेशन नहीं। ओके, जितना इजी गोइंग रहोगे, जितना सॉफ्ट रहोगे, उतनी जल्दी मैनिफेस्ट करोगे। ओके, डिटैच हो जाइए अपने विशेष से कंप्लीटली एंड सरेंडर कीजिए। सरेंडर बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी सरेंडर से होता क्या है, जैसे ही आप आ, मेरी एक सरेंडर की वीडियो है मेडिटेशन मोड में जाके सरेंडर करने वाली, बहुत इजी है, उसको भी सुन लोगे तो आप सरेंडर जोन में आ जाओगे। सरेंडर बेसिकली क्या है, कहाँ जाके सरेंडर करना है, कहीं भी नहीं। It is only कि आप यूनिवर्स को बोल रहे हो कि हमने कर लिया हमारा काम, अब आप कीजिए, अब आपके ऊपर है सब कुछ। तो जैसे ही सरेंडर करते हो ना, आपका ट्रस्ट, बिलीव दोनों हो जाता है शो, और तीसरा रिसीविंग मोड में आ जाते हो बहुत ईजीली। ओके, सो सब कुछ बड़ा इजी इजी हो जाता है लाइफ में। प्लीज़ ईज रखो, ईजी रहो। जितना इजी रहोगे, जितना नॉर्मल रहोगे, चीज़ें उतनी जल्दी मैनिफेस्ट होंगी, लाइफ उतनी जल्दी ट्रांसफॉर्म होगा। जितना पैनिक करोगे, जितना डेस-, डेस्परेट होगे, जितना परेशान होगे, परेशानियां बढ़ेंगी। ओके, सो अपने इंटेंशंस को चेक करते रहें please. All right, so that's all. Thank you so much and God bless.